Astroraghav चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम अपने चैनल के माध्यम से बताएंगे कि शिव जी की आराधना के लिए सबसे उत्तम महीना कौन सा होता है। सबसे उत्तम महीना सावन का महीना है और सावन के महीने में अगर मलमास लगा हो तो बहुत ही अच्छा होता है। मलमास का महीना इस समय चल रहा है और हम आपको बताएंगे सात उपाय, सात उपाय बताएंगे जिससे आपको करना है। अगर आप इस प्रकार से पूजन करते हैं आपको भोलेनाथ की कृपा प्राप्त होगी। शास्त्र के अनुसार क्या होता है कि तीन साल के बाद में मलमास लगता है। मलमास और इसे अधिक मास कहते हैं और कई लोग इसे कहते हैं कि अशुभ महीना है, क्योंकि ये बारह महीने का साल होता है तो ये जो है तीसरे साल में तेरहवां महीना आ जाता है। पर ये अशुभ महीना नहीं होता, ये महीना जो है भोलेनाथ को समर्पित होता है। इस दौरान आप जो है भोलेनाथ की पूजा करें। हालांकि इसमें शादी ब्याह वर्जित होता है, बंद होता है, लेकिन भोलेनाथ की जो भी मलमास में पूजा करते हैं, कोई शिव आराधना करते हैं, उनकी जो है किस्मत बदल जाती है। इसमें अगर आप पूजन करेंगे, क्या करना है कि इसमें पूजन करने से बहुत ही अच्छा रहेगा। तो इस प्रकार से हम आपको पूरी जानकारी देंगे कि क्यों श्रेष्ठ माना जाता है। ये भगवान शिव की आराधना के लिए ही बनाया गया है। अगर आप लंबे समय से आपके कोई काम ऐसे हैं जो बन नहीं पा रहे हैं, आप सफलता प्राप्त करना चाहते हैं पर आपका काम बन नहीं रहा है, तो इस मलमास में शिव जी की आराधना करें। और अगर आप पूरे मन से भगवान शिव की आराधना करेंगे तो आपके सारे रुके हुए कार्य जो है पूरे पूरे हो जाएंगे, रुके हुए कार्य आपके बन जाएंगे। मलमास में पड़ने वाले हर सोमवार को, मलमास महीने की मानसिक शिवरात्रि को तेल से शिवलिंग का अभिषेक करना है। क्या करना है? तेल से शिवलिंग की अभिषेक करना है। जैसे हम दूध चढ़ाते हैं ऐसे ही तेल चढ़ाना है। और संतान सुख से जो वंचित लोग हैं, पति पत्नी हैं, मलमास में अगर वो सोमवार का व्रत रखते हैं या मासिक शिवरात्रि आती है उसमें शिव मंदिर में जाना है, जा कर के शिवलिंग पर घी अर्पित करना है। अगर घी अर्पित करेंगे, भोलेनाथ पुत्र की प्राप्ति का जो है वरदान देंगे। अगर किसी को आर्थिक रूप से तंगी चल रही है, आर्थिक रूप से तंगी चल रही है, तरह तरह से पूजा कर लिया है, तरह तरह से पाठ कर लिया है और कोई भी काम फिर भी नहीं बना है, कई जगह पे पूछ लिया है, तो क्या करना है, भगवान को गन्ने का रस से शिव जी का अभिषेक करना है। जैसे हम कच्ची लस्सी चढ़ाते हैं, कच्ची लस्सी किसे कहते हैं, जैसे हम दूध में जल डाल करके, गंगा जल डाल करके और शिवलिंग पे चढ़ाते हैं, ऐसे ही गन्ने के रस से अभिषेक करना है और शिव जी की मन से आराधना करना है।
अगर कैरियर में अड़चने आ रही हैं, ऑफिस का माहौल सही नहीं चल रहा है, आपका बॉस आपको तंग कर रहा है, शिवलिंग पर क्या करना है? जलधारा चढ़ाना है। भगवान शिव को जलधारा अत्यंत प्रिय है, धार नहीं टूटनी चाहिए, एक धार में जल चढ़ाएं। अगर ऐसा आप करेंगे तो आपके हर कार्य जो है बिगड़े हुए बनेंगे। लंबे समय से अगर आप रोग से पीड़ित हैं, किसी प्रकार का रोग आपको लगा हुआ है या तरह तरह से रोग लग जाता है और अगर आप जा कर के डॉक्टर के पास चेक कराते हैं तो वहाँ पर कोई रोग नहीं निकलता है। अगर इस प्रकार से रोग पीछा नहीं छोड़ रहा है, शिवलिंग पर कच्चा दूध अर्पित करना है, उसमें जल नहीं मिलाना है, प्योर जो है दूध ही कच्चा अर्पित करना है। संभव हो तो इसके बाद कुछ गरीबों में दूध का दान करें, भगवान शिव की कृपा से आपके रोगों के छुटकारा मिल जाएगा। अगर आपके विवाह में बाधा आ रही है, उसको समाप्त करना है तो शिवलिंग पर क्या चढ़ाना है? शहद चढ़ाना है। शहद चढ़ाने के बाद में सच्चे मन से भगवान शिव से प्रार्थना करना है कि मलमास में हर हर महादेव ऐसा जो है हमारे ऊपर कृपा करें, हमारे हर कष्ट टल जाएं। हर सोमवार को आप ऐसे जा कर के करेंगे, आपका कार्य जरूर बन जाएगा। इस प्रकार से हमने जो बताया, प्रत्येक सोमवार या जो है जैसे त्रयोदशी आती है, द्वादशी आती है, मासिक शिवरात्रि जिसे बोलते हैं, उसमें जा कर के होम करें और शिवलिंग पर पवित्र जल चढ़ाएं, दही अर्पित करें। आपको जिस भी कार्य में सफलता चाहिए उसके लिए हमने आपको बता दिया है। शिव जी से प्रार्थना करेंगे, शिव जी की कृपा बनेगी, आपका कार्य जरूर बनेगा। क्या है मलमास? मलमास जो है तीन साल में आता है, अधिक मास इसे कहते हैं और इसमें शादी ब्याह नहीं होता है, शिव जी की आराधना होती है। ज्योतिष विद्या की अगर हम माने तो मलमास जो है सूर्य राशि के परिवर्तन करने की वजह से ही लगता है और क्यों इसका नाम मलमास पड़ा है ये भी हम आपको बता देते हैं। शास्त्र के अनुसार साल में बारह महीने होते हैं। अगर बारह महीने से अधिक आए तो उसे मलिन यानी अशुभ प्रभाव वाला महीना माना जाता है। जो भी कोई इस प्रकार से रहता है उसे जो है हम मलिन कहते हैं। जैसे बढ़ कर के आया है तो इसको मलिन कहते हैं। इसी कारण से इस महीने का नाम मलमास पड़ा है। लेकिन मलमास के अलावा इस महीने को पुरुषोत्तम मास भी कहा जाता है, अधिक मास भी कहा जाता है, अतिरिक्त मास के नाम से भी इसे जाना जाता है। हमारी दी हुई जानकारी आपको कैसी लगी? अगर हमारी दी हुई जानकारी आपको अच्छी लगे तो आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। पूरा वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।